हेलो दोस्तों, मैं हूं हिना। आप सबको मेरा सलाम, नमस्कार। कैसे हैं आप? और मैं बिल्कुल ही बढ़िया हूँ। तो अभी जैसे पता चल रहा है कि इंडिया में काफ़ी हो रहा है अभी इलेक्शंस का माहौल। वहाँ पे हो रहे हैं फाइव स्टेट्स में elections, state elections, panchayat elections, civic body elections. तो कुछ हाल यहाँ का भी है। यूके में भी अभी कुछ दिन बाद इलेक्शंस होने वाले हैं। सिक्स ऑफ मे में इलेक्शंस हो रहे हैं यहाँ के सिटी काउंसिल्स के इलेक्शंस, लंदन में मेयर के इलेक्शन, सब यही सिक्स मई को होने वाला है। तो यहाँ पे इलेक्शंस कैसा होता है, उसके क्या प्रोसेस होता है, तो आज मैं अपने इस वीडियो में उसके बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। तो यहाँ पे इलेक्शंस, इस बार के इलेक्शंस की एक ख़ास बात ये है, ये जो सिक्स मई को इलेक्शंस होने वाले हैं उसकी खास बात ये है कि इस बार जो ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जो इलेक्शंस हो रहा है ये इस साल नहीं होने थे, ये होने थे पिछले साल यानी कि मई ट्वेंटी ट्वेंटी में, क्योंकि तब कोरोना वायरस का फर्स्ट वेव आया था और तब यहाँ का जो इलेक्शन कमीशन है, जिसको इलेक्टोरेट कमीशन कहते हैं, उनको उतना आइडिया नहीं हो रहा था कि वो कैसे इस इस माहौल में इलेक्शन कंडक्ट करवाएंगे। तो उन्होंने गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किया कि इस बार का इलेक्शन हम पोस्टपोन करना चाहते हैं। तो गवर्नमेंट ने मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में इस बात को समझा और उसके लिए एक लॉ लेकर आया, कोरोना वायरस एक्ट ट्वेंटी ट्वेंटी, जिसके वजह से जो मई ट्वेंटी ट्वेंटी में इलेक्शन होने वाले थे उसको पोस्टपोन कर दिया ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए। तो वो इलेक्शन पिछले साल का इस साल हो रहा है। और क्या हो रहा है और क्या होना चाहिए और क्या हम सीख सकते हैं यहाँ के इलेक्शन सिस्टम से, तो उसके बारे में आज मैं बिल्कुल डिटेल में एक मैसेज देने वाली हूँ, एक मैसेज वीडियो बनाने वाली हूँ। तो हम यहाँ आए टू थाउजेंड नाइनटीन के जुलाई में, तब हमें यहाँ का इलेक्शन के सिस्टम के वजह के बारे में हमको कुछ भी नहीं पता था कि यहाँ कौन वोट देता है, कौन नहीं वोट देता है, क्या हम यहाँ आए हैं, हम यहाँ वोट दे सकते हैं कि नहीं है, हम हम तो इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स हैं। लेकिन ये तब मुझे नहीं पता था। धीरे धीरे रहते रहते बहुत कुछ रिसर्च करके हम लोगों को भी पता चला कि हम क्या यहाँ पे वोट दे सकते हैं कि नहीं। तो आज मैं यही बताने वाली हूँ। तो यहाँ का जो इलेक्शन का जो सिस्टम है वो यहाँ के you electorate commission उसको कंडक्ट करवाता है और उसके थ्री क्राइटेरिया है, तीन से चार क्राइटेरिया है कि कौन कौन यहाँ यूके के इलेक्शंस में, यूके यानी कि मैं इंग्लैंड की बात कर रही हूँ, कि कौन कौन यहाँ के इलेक्शंस में पार्टिसिपेट कर सकता है। तो सबसे पहले जो पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस इलेक्शंस में, जो कि जिनकी एज है एटीन एंड अबव, इंग्लैंड के लिए मैं बात कर रही हूँ। और सेकेंड सेकेंड पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो कि ब्रिटिश सिटीजन है या फिर आयरिश नेशनल्स हैं।
और थर्ड पार्टिसिपेट कर सकते हैं कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के वो सिटीजन जो लीगली यूके में रह रहे हैं। लीगली यूके में रह रहे हैं का मतलब उनके पास प्रॉपर चैनल है, प्रॉपर वीज़ा है यूके में रहने का, एक रेसिडेंट परमिट है। फोर्थ वो लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वोट दे सकते हैं जो कि यूरोपियन यूनियन के सिटीजन हैं, जो यूके में रह रहे हैं। तो इसका मतलब मैं एक प्राउडली एक इंडियन पासपोर्ट होल्डर हूँ और इंडिया जो है एक कॉमनवेल्थ कंट्री भी है, तो हम इस इलेक्शंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो मुझे पहले नहीं पता था, वो इस इलेक्शन के आने से पहले मुझे पता चला कि हम भी इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आप अगर कभी इंडिया से यूके आए एक वैलिड वीज़ा लेकर, तो प्लीज़ आप अपने आप को यहाँ के इलेक्टोरल रजिस्ट्रेट में रजिस्टर करवा दीजिएगा। मुझे नहीं पता था, वरना अगर जब यहाँ पे जब सेंट्रल गवर्नमेंट के जब इलेक्शंस हुए तब अगर पता रहता तो शायद मैं उसमें भी वोट दे सकती थी, लेकिन तब नहीं पता था। तो चलिए, जब पता चला तभी सही। तो अभी यहाँ पे वोट देने का एक ये पैटर्न है, ये यहाँ का तरीका है कि आपको पहले अपने आप को इस यहाँ के इलेक्टोरल रजिस्टर में रजिस्टर करवाना पड़ता है। तो बाकायदा इलेक्शन कमीशन, जो इलेक्टोरेट कमीशन है, वो ऐड देती है हर जगह में कि आप अपने आप को रजिस्टर करवाइए इलेक्शंस के लिए, जो अपकमिंग इलेक्शंस हैं आपके आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, चाहे वो पार्लियामेंट का इलेक्शन हो, चाहे वो काउंसिल का इलेक्शन हो, आप अपने आप को पहले रजिस्टर करवाइए। तो रजिस्टर करने के लिए होते हैं तीन स्टेप। आपका नाम, बेसिक डिटेल्स पूछा जाता है और यहाँ का अगर आप बाहर से आए हुए हैं तो आपकी नेशनैलिटी पूछी जाती है, आप कौन से कंट्री से हैं, या और आप अगर यहाँ पे कोई वीज़ा है तो आपके पास एक नेशनल इंश्योरेंस नंबर दिया जाता है। वो उस नेशनल इंश्योरेंस नंबर का यूज़ करके आपको यहाँ के इलेक्टोरेट रजिस्टर में आपको रजिस्ट्रेशन मिलता है और फिर आपको एक कमीशन से एक letter आ जाता है कि आपका नाम यहाँ ऐड हो चुका है। लेकिन हमारे साथ एक और चीज़ हुई, हमारा नाम तो ऐड हो गया, उसका तो हमें एक letter मिल गया कि हमारे यहाँ के रजिस्टर में नाम ऐड हो गया, लेकिन एक बहुत ही अचंभा सा एक घटना हुआ हमारे साथ, और आप जानना चाहेंगे वो क्या हुआ? तो पिछले कुछ दिन पहले एक letter आया हमारे घर पे। वो letter था ये, ये इस letter के ऊपर जो letter हेड है वो है हाउस ऑफ कॉमन्स के नाम से। तो जब मैंने ये letter लिया तो मुझे थोड़ा डाउट हुआ कि हमने ऐसा क्या काम किया है कि हमें ऐसा हाउस ऑफ कॉमन्स, यानी कि इंडिया का लोकसभा इक्वल टू यहाँ का हाउस ऑफ कॉमन्स, तो हमने ऐसा क्या काम किया है कि हमारा नाम एक हाउस ऑफ कॉमन्स से कोई letter आ रहा है। तो जब मैंने ये letter खोला तब और भी थोड़ा सा डाउट हो गया कि ओके, ये letter हमें किसी और ने नहीं, इस एरिया के, इस कॉन्स्टिट्यूएंसी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने भेजा है। आप समझ सकते हैं, यहाँ इस कॉन्स्टिट्यूएंसी को जो पार्लियामेंट में जो रिप्रेजेंट करते हैं मिस्टर इस एलन वाइटहेड, इन्होंने भेजा है, क्योंकि उनको पता चला है कि हमारा नाम यहाँ के लोकल इलेक्टोरेट रजिस्टर में अभी नया नया ऐड हुआ है और उनको पता नहीं था कि हम यहाँ नए नए आए हैं, तो इसलिए उन्होंने एक पर्सनल एक letter भेजा है। ये देखिए, ये उनके लेटर हेड का letter है और उन्होंने ये कहा है कि I am writing to you to welcome you to your new home in my capacity as your local member of parliament. City Council have informed me that you are a new on the electoral register. My apologies to you if you have been living here for a while, but have been just re-added to the electoral register. It's my job to represent the constituent of Southampton Test in the House of Commons and help where possible with any problems or concerns you may have. You can write, email, whether it's about a specific problem or you have a strong view on a local or a national issue. Please contact me using the details below if there is an issue like you have, would like to raise. I would love to hear your opinion about the politics and other issues that interest you. You can always email me at this email address and fill out the return the form on the back of this letter. With best wishes, Alan Whitehead, Labour MP for Southampton Test. तो आप समझ सकते हैं, एक एमपी ने एक जनरल पब्लिक के लिए एक ऐसा letter भेजा है कि आप फ्री होके अपने कुछ भी डिस्कस करना हो, कुछ भी नेशनल इश्यूज पे, लोकल इश्यूज पे अगर आपके कोई कंसर्न्स हैं, कोई आपको अपनी कुछ बात कहनी हो, तो आप फ्री होके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पता नहीं, मैं तो इंडिया की ही हूँ, तो मुझे नहीं पता कि मेरे एमपी या एमएलए मेरे साथ इस तरीके का व्यवहार क्यों नहीं करते थे कि कोई इस तरीके का वन टू वन letter तो दूर छोड़ छोड़ ही दीजिए कि कोई हमारे सुध लेने के लिए आता भी नहीं था। और यहाँ आके ये देख रहे हैं कि हम अभी नए नए रजिस्टर हुए हैं और एक यहाँ के एमपी ने एक एक letter भेजा। ये letter दोनों के नाम से, मेरे नाम से और मेरे हस्बैंड दोनों के नाम से अलग अलग आया। ये नहीं कि ये मेरे हस्बैंड के नाम से, मेरे और दोनों के नाम से आया है। तो शायद यही एक डिफरेंस है यहाँ के सिस्टम में और वहाँ के सिस्टम में, जो कि हम लोग का सिस्टम है largest democracy in the world, पता नहीं। और अभी जो मैं बात कर रही थी कि यहाँ पे तो elections होने वाले हैं जो कि है सिक्स्थ ऑफ मे को, तो उस elections की भी एक खास बात ये है कि जो यहाँ का जो इलेक्शन कमीशन है उसने एक बहुत बड़ा काम किया हुआ है। उसने क्या किया है कि ये जो सिक्स्थ ऑफ मे को जो elections होने वाले हैं, इसकी कैंपिंग कैंपेनिंग में उसने एक बहुत बड़ा एक फैसला लिया है। यहाँ कैंपेनिंग जनवरी से शुरू होने वाली थी, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से, क्योंकि तब एक सेकेंड सर्ज यहाँ पे कोविड का शुरू हो गया था, तब यहाँ के कमीशन ने क्या किया, सारे कैंपेनिंग्स को कैंसिल कर दिया। सारे कैंपेनिंग्स को कैंसिल कर दिया। उन्होंने कहा हमको सबको सेफली इलेक्शन में पार्टिसिपेट करवाना है, तो इसलिए हमें कैंपेनिंग को अभी बंद करना पड़ेगा। ये कैंपेनिंग किसी भी तरह से नहीं हो सकता है, ना कोई लोग इकट्ठा हो सकते हैं, ना आप डोर टू डोर किसी के घर जा सकते हैं, ना आप इलेक्शन की कोई रैली कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और फिर उसके बाद यहाँ एक लॉकडाउन लगा, उसमें भी यही कहा गया कि आप ऐसा कोई भी काम नहीं कर सकते हैं कि आप अपने किसी और के घर में जाके आप डिस्टर्ब करें। एट्थ ऑफ मार्च से फर्स्ट लॉकडाउन का जब यहाँ से फेज खुलना शुरू हुआ, तब इलेक्शन कमिश्नर ने एक चीज की परमिशन दी कि आप ये कर सकते हैं कि आप जो कैंडिडेट्स हैं, आप अपने कोई रिप्रेजेंटेटिव्स को घर घर में अपना लीफलेट या फिर अपना पैम्पलेट जिसमें आप अपना नाम, आप जो करना चाहते हैं, आपके जो करने का इलेक्शन होने के बाद जो आप करना चाहते हैं वो लिखा हुआ आप सिर्फ घर घर में जाके वो letter बॉक्स में आप डाल सकते हैं। बस इससे आगे आप कोई और कैंपेन नहीं कर सकते हैं। आप समझ सकते हैं ना, कोई लोगों का जमावड़ा होगा, ना कोई आप किसी को घर के जाके डिस्टर्ब करेंगे, ना लोगों को आप इकट्ठा करेंगे, ना आप किसी के घर जाके डिस्टर्ब करेंगे। सिर्फ आप इतना कर सकते हैं, आप बस अपना लीफलेट या पैम्पलेट सबके घर में जाके आप ड्रॉप कर सकते हैं। ये भी एट्थ मार्च के बाद शुरू हुआ है। और मैं कहूंगी कि ये एक बहुत पॉजिटिव कदम है, क्योंकि वोट तो इंसानों के लिए ही है, लोगों के लिए, सिटीजन के लिए कि वो वोट देंगे। अगर वही नहीं बचेंगे तो वोट कौन देने जाएगा। चलिए इसके बाद एक और बात, क्योंकि ये इलेक्शंस पिछले साल होने वाले थे और अभी हो रहे हैं, तो इसके वजह से यहाँ का जो इलेक्टोरल का जो साइकिल है, यहाँ पे चार साल में सिटी काउंसिल्स के इलेक्शंस होते हैं, तो क्योंकि ये साइकिल बिगड़ गया है, पिछले साल का अभी भी कंटिन्यू हो रहा है, पाँच साल का हो गया वो वाला टर्म, और ये वाला जो नेक्स्ट टर्म जो आएगा, जो उसमें लोग इलेक्ट होंगे, अब उनको दिया जाएगा तीन साल का टर्म, क्योंकि वो उनको अपना वो जो पीरियड है, जो साइकिल है, जिस हिसाब से वो वोट करवाते हैं, उसको उनको खराब नहीं करना है। तो इसीलिए उन्होंने क्या किया, कमीशन ने पिछले साल के टर्म को इस साल के एक्सटेंड करके अब जो नेक्स्ट टर्म में जो इलेक्ट होंगे उनको दिया जाएगा तीन साल का टर्म। ये एक बहुत बड़ी बात हुई। अब यहाँ पे वोटिंग होती कैसे है, ये भी एक बात है। तो यहाँ पे वोटिंग होती है बाय बैलेट, पेपर बैलेट में वोटिंग होती है। और वोट करने के तीन तरीके हैं। एक है पोस्टल बैलेट, एक है आप इलेक्शन पोलिंग स्टेशन में आप खुद जाइए वहां पे वोट कर सकते हैं, और एक है बाय प्रॉक्सी वोटिंग।
तो सिंस यहाँ पे कोविड का सिचुएशन चल रहा है और कमीशन ने ये कहा है कि हम किसी को फोर्स नहीं करेंगे कि आप बार बार हमारे पोलिंग स्टेशन में आइए, तो आप अगर कंफर्टेबल हैं तो आप अपने आप को रजिस्टर करवाइए for vote by post, postal ballot देके आप अपने आप को रजिस्टर करवाइए। आपको आपके घर में वो एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, आप अपना फॉर्म फिलअप कीजिए, आपको जिसको वोट देना है आप उसको दीजिए और आप बस पोस्टल बैलेट में अब बाय पोस्ट आपका बैलेट काउंट हो जाएगा। और सेकेंड बाई है कि आप अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं कि आप पोलिंग बूथ में जाना चाहते हैं, वेल एंड गुड। अगर आप पोलिंग बूथ में जाना चाहते हैं तो वहाँ पे भी सारे कोविड के सारे नियम फॉलो होंगे, वेरी गुड। थर्ड है by proxy voting. Proxy voting का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई डिसेबिलिटी है कि आप वोट देने नहीं जा सकते, आप जाना चाहते हैं लेकिन नहीं जा, जा सकते हैं, तो आप अपने अपने किसी फैमिली मेम्बर को या अपने किसी फ्रेंड को ये ये आप उनको ये अधिकार दे सकते हैं कि आपका जो वोट है वो इंसान जाके पोलिंग बूथ में जाके दे आए। इसको कहते हैं प्रॉक्सी वोटिंग। तो मैंने ये सब डिस्कस किया आपके साथ, तो आशा है आपको मेरा आज का ये व्लॉग पसंद आएगा। आज का ये व्लॉग कैसा लगा इलेक्शन को लेकर, इलेक्शन के प्रोसेस को लेकर, आप मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मैं ऐसे ही और भी व्लॉग ज़रूर बनाऊंगी और अगर अच्छा लगे तो मेरे इस, इस व्लॉग को ज़रूर शेयर एंड लाइक करें और मेरे इस छोटे से चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye, और अपना खूब अच्छे से ध्यान रखिएगा।